हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम। कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोस को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों यह है सुबह का टाइम और आज डेट है 21 नवंबर और दिन है मंगलवार की सुबह और टाइम हो रहा है 5 बजे का। तो यहाँ पर हमारी लग रही है झाड़ू और झाड़ू लगा लेते हैं क्योंकि सबसे पहले सुबह का काम होता है झाड़ू लगाना। तो सबसे पहले घर में झाड़ू लग जाएगी, फिर उसके बाद में नहाना वगैरह होगा जो, और बाकी जो है सुबह के लिए कोई काम नहीं रखते हैं, बर्तन वगैरह शाम को ही धुल के रख देते हैं ताकि सुबह जल्दी हमको ना हो। और झाड़ू लगा करके बस नहा करके खाना ही बनाना रहता है। और जहाँ तक हो सकता है तो सारी तैयारियाँ भी शाम को ही करके रख देते हैं क्योंकि ठंडी में कुछ भी सब्ज़ी वगैरह ख़राब नहीं होती है। तो यहाँ पर दोस्तों मिल रहे हैं आप लोगों से जो है काफ़ी टाइम के बाद, क्योंकि सुबह का जो खाना वगैरह सब हमारा बन चुका था और यहाँ पर याद नहीं है कितना टाइम होगा अब, क्योंकि सुबह कल वाली जो वीडियो है हमारी, तो खाना बनाने के बाद में खाने की वीडियो हमने कोई नहीं शूट किया था और खाना बनाने के बाद में वीडियो हमने थोड़ा सा काम रह गया था तो उसको किया और करने के बाद में अपलोड भी कर दिया था। और 11 बजे जैसे पब्लिक करने को देखा तो उसमें कॉपीराइट, जैसे कि कल की वीडियो में हमने बताया ही था कि दूसरे बगल में गाना बज रहा था तो उसको हमने ध्यान नहीं दिया, उसी वजह से जो है कल का वीडियो हमारा लेट आया था। और इतनी जल्दी किया जहाँ पर वो गाना देखा हमने कहाँ पर है, तो जहाँ पर गाना सुनाई दिया उसकी वॉइस जो है हमने कम कर दी और उसके बाद में फिर से सेविंग पर किया। और इतनी जल्दी सोच रहे थे कि ज़्यादा लेट ना हो, लेकिन फिर भी एक घंटा लेट तो हो ही गया था। और तो यहाँ पर जो है फिर काफ़ी टाइम हो गया था, तो एक ब-, बारह बजे तो हमने वीडियो वो वाली जो है उसका काम सारा कंप्लीट करके पब्लिक किया था। उसके बाद का टाइम है लगभग में ये होगा साढ़े बारह या एक बजे के लगभग में होगा। तो यहाँ पर शाम को बनाना है, पराठे बनाएंगे, तो हमने कहा चलो बर्तन धुल लेते हैं और चौका बर्तन सारा कर ही लेते हैं, क्योंकि पराठे वगैरह जब शाम को बनते हैं तो फिर पुताई नहीं दोबारा करते हैं।
तो लीपने वाली किचन हमारी थी तो हमने कहा चलो पुताई भी कर देते हैं ऊपर से थोड़ा, और पुताई करने के बाद में साथ में लिपाई भी कर लेंगे। और एक भाई ने हमारे कहा था कि मिट्टी को जो है दोनों हाथों में लेकर के दिखाओ, अच्छा लगता है। तो ये दोनों हाथों में यहाँ पर जो है मिट्टी हम चूल्हे की पुताई करने के लिए थोड़ी मिट्टी भिगोते हैं, क्योंकि रोज़ जो है इसको साफ़ करना होता है बाल्टी को, और नया ये जो मिट्टी नई सूखी वाली मिट्टी है भिगोते हैं, तभी जो है इसकी पुताई करते हैं। और डेली का डेली साफ़ करते रहते हैं तो थोड़ा ही भिगोते हैं, और क्योंकि ज़्यादा भिगोने से ये रहता है फिर मिट्टी ज़्यादा ख़राब होती है, और जब ख़राब हो जाती है तो अब तालाबों में पानी बहुत ज़्यादा भरा हुआ है, इस वजह से मिट्टी लाने का कहीं जुगाड़ भी नहीं है, और इसीलिए जो है कम ही भिगोते हैं। तो जब मिट्टी का काम करेंगे तभी जो है अच्छे से जो है दिखाई देगा, और यहाँ पर तो थोड़ी ही मिट्टी भिगोते हैं। और पुताई हमारी हो चुकी है, अब चलते हैं लिपाई कर लेते हैं। तो सिर्फ जो है किचन की ही लिपाई करेंगे, और बाकी जो है अब एकादशी के पहले ही करने वाले हैं, क्योंकि ग्यारस जिसे आप लोग ग्यारस कहते हो, छोटी दीपावली भी कहीं-कहीं कहा जाता, हमारे यहाँ तो एकादशी के नाम से ज़्यादा जाना जाता है। तो एकादशी में जो है लिपाई पूरे घर की होगी, और अभी जो है इसकी किचन की ही कर देते हैं। तो आज इसमें जो है हमने लाल मिट्टी नहीं डाली है, क्योंकि थोड़ी सी पुताई करनी लिपाई करनी थी, तो हमने कहा चलो ऐसे ही कर देते हैं। और वैसे भी यहाँ डेली पुताई नीचे मिट्टी से करते हैं, तो फिर हमने कहा चलो ऐसे ही कर देते हैं। और उधर जो दीपावली में लिपाई किया था तो वहाँ पर जो है जहाँ पर लाल दिख रहा है, तो यहाँ पर जो है पुताई नहीं किया था, तो वहाँ का कलर जो है लाल दिख रहा है। बाकी सब कहीं जो है मिट्टी से पुताई कर देते हैं तो मिट्टी वाला ही कलर आ जाता है, जबकि गोबर का भी कलर ये अच्छा लगता है, लेकिन इसमें जो है जब मिट्टी से पुताई नीचे होती रहती है तो थोड़ा मिट्टी वाला कलर इसमें भी आ जाता है। तो दोस्तों आप लोग नेचुरल आवाज़ का जो है एंजॉय करिए, और हम जो है आगे मिलते हैं।
तो किचन की हमारी लिपाई पुताई हो चुकी है और काफ़ी बहनें हमारी कहते हैं लिपाई पुताई की ज़्यादा जो है तो हमने स्पीड बिल्कुल नहीं बढ़ाया है। जैसे हम आराम से करते हैं उसी प्रकार से हमारी जो है वीडियो है, बिल्कुल स्पीड नहीं बढ़ाया है। जहाँ पर लिपाई पुताई हमने किया है तो लिपाई पुताई हमारी हो चुकी है, किचन बिल्कुल हमारा क्लीन हो चुका है। और अब जो है हाथ वगैरह धुल लेते हैं पहले। और ये जो है नाना जी के खाए हुए बर्तन पड़े हैं, उन्होंने पाउडर लिया था दूध में, तो वो भी बर्तन है, इनको भी पहले हाथ साबुन लगा के धुलेंगे और फिर जो है ये बर्तन भी धुल लेंगी। उसके बाद में चलते हैं खाने की तैयारी करते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम भी हो रहा है। तो आज शाम को बनाने वाले हैं आलू के भरे हुए पराठे और साथ में बनाएंगे जो ये कल शाम को हरी मिर्च लाए थे मोटे वाले भरने वाले, तो उनको इन्होंने कहा था भर के बना लेना, यानी pakode उसके बना लेना मिर्च के। तो वही यहाँ पर आलू हमने धुल लिया है दो तीन पानी में और चढ़ा देते हैं, आलू पकने के लिए रख देते हैं। और इधर हमारी आलू जो है पकेंगी तब तक इधर हम जो है नमक पीस के रख लेते हैं। तो नमक जो है धुला वाला हमारा ख़त्म हो चुका है, तो इसको जो है सूती कपड़े में पोंछ लिया है ताकि धुल के, ताकि गीला जो है नमक हमारा ना रहे। और इसमें डाल लिया हरी मिर्च और हींग, जीरा, एक बड़ी इलायची, तो ये सारी चीज़ें डाल के पीस लेंगे। उसके बाद में तो नमक हमारा पिस चुका है और आलू भी हमारी बस इतने ही देर लगा था आलू पकने में भी। तो आलू देखते हैं, आलू भी हमारी पक चुकी हैं जब तक हमने नमक पीसा था। तो इनको जो है उतार के रख देंगे नीचे और इनको ठंडे होने के लिए एक थाली में निकाल लेंगे। और ये जब तक जो है ठंडी होंगी तो इधर रख दिया है दूध, तो ये भी गर्म हो जाएगा साथ में। और फिर उसके बाद में ठंडी होने के बाद में छीलेंगे आलू।
दोस्तों सुबह के लिए सोया मेथी हमने काट के रख दिया है और इधर जो है चाय रख दिया, अभी चाय में कुछ डाला नहीं, बस दूध पानी मिला के रख दिया है। और इधर जो है आलू हमारी ठंडी हो चुकी हैं तो इनको जो है छील के रख देंगे, क्योंकि अभी गर्म थी तो हमने कहा चलो सोया मेथी सुबह के लिए कट करके रख देते हैं। और लहसुन भी छील के रख दिया है, तो आलू छील लेते हैं फटाफट और इसमें चाय में डाल देते हैं, तो चाय भी हमारी पकने लगेगी। और फिर जो है मिर्चे की तैयारी करेंगे।
तो आलू हमारी छील चुकी हैं, इसमें धनिया हरी काट के डाल लिया है और वही जो मसाला नमक हमने पीसा था उसको डाल लिया है। और इधर जो है ये भरने के लिए मिर्च भी जो है इनको धुल के ले आए हैं, इनको चीर के रख लेंगे। उसके बाद में यही जो हमने पराठे बनाने के लिए भरता बनाया है तो वही इसमें भर के जो है besan में लपेट के बनाएंगे। और इधर हमारी चाय पक चुकी है, तो चाय उतार के हमने उधर आग पे रख दिया है और चढ़ा देंगे कढ़ाई। तो इधर जो है besan में ज़रा सा नमक डाल के घोल बना लिया है और इसमें भरेंगे मसाला। और इस तो मिर्च तो सारे हमारे पक चुके हैं, तो इनको एक थाली में निकाल लेंगे और उसके बाद में बनाएंगे पराठे। तो वैसे पूड़ियाँ कचौड़ी ही निकालने वाले थे, लेकिन फिर हमने कहा चलो पराठे बना लेंगे। और इनको कढ़ाई को उतार के नीचे रख देते हैं और इधर तवा रख दिया है गरम होने के लिए। तो देखिए दोस्तों, मिर्च हमारी बनके तैयार हो चुके हैं। इधर है हरी धनिया टमाटर की खट्टी चटनी। तो आप लोग भी आ जाइए दोस्तों pakode खाने।
चटनी के साथ। और उसके बाद में इधर बना रहे हैं, बनाने जा रहे हैं पराठे, तो बनाते जाएंगे और सभी लोग जो है गर्मा गर्म खाते भी जाएंगे। तो दोस्तों आप लोगों को हमारे वीडियो कैसे लगते हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और इधर जो है अंकित खा रहे हैं और हम जो है पराठा बना करके गरम गरम पहले नाना जी को दे देते हैं, क्योंकि पहले जो है नाना जी से पूछा था तो नाना ने कहा कि अभी थोड़ी देर और रुक जाओ, तो हमने कहा चलो ठीक है, तब तक थोड़े बना लिए थे। और अंकित से हमने कहा तुम खाओ जा कर के, और अभी ये सभी लोग नहीं खा रहे हैं। तो इधर देखिए, और दोस्तों साथ में आप लोग भी आ जाइए, ठंडी का मौसम चल रहा है और गर्मा गर्म पराठे और चटनी के साथ भरे हुए मिर्च, तो खाने का आनंद ही कुछ अलग है गर्मा गर्म। और सर्दियों में तो अब यही सब चीज़ें अच्छी लगेंगी। तो करारे करारे पराठे बन कर के तैयार हो रहे हैं। तो देखिए किस तरीके से फूल रहे हैं। और जब ज़्यादा देर हो जाती है तो थोड़ा यहाँ की वीडियो साफ़ नहीं दिखती है। और जो है अब नाना को दे देते हैं। पहले नाना जी से पूछा था मिर्च के लिए, तो आज थोड़ी सी चटनी दे देंगे, वैसे ज़्यादा नहीं दी जाती है सर्दियों में। फिर नाना ने कहा कि अच्छा मिर्च दे दो, तो फिर वही लेकर के आ गए हैं। तो नाना जी खाएंगे। और इनका जो है ये अभी बाबू का होमवर्क करा रहे हैं, आ गए थे। और अंकित खा चुके हैं, अभी हम मम्मी रह गए हैं, तो अब बनाएंगे, फिर मम्मी भी खा लेंगी। और तो नाना को गिलास जो है देख रहे थे, हमने कहा पानी भी निकाल के रख देते हैं, तभी जो है जाते हैं बनाएंगे, क्योंकि बनाने में टाइम लगेगा अभी। तो पानी नाना को जो जो है इसमें गर्म करके रखते हैं, तो इसमें गर्म ही रहता है। तो इधर फिर से आ गए हैं और अब जो है थोड़े ही बचे थे, बस दो ही तीन बचे थे, सभी बन चुके थे। तो सभी लोगों ने खा लिया है। और हम जो है पराठे बना करके नाना को दवा भी दे दिया था, क्योंकि दवाइयाँ निकालने में काफ़ी टाइम लगता है, इधर उधर हो जाती हैं, तो मिलाने में भी काफ़ी टाइम लगता है। तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो करेंगे समाप्त। आप लोग भी आ जाइए, गर्मा गर्म ठंडी का जो है आनंद लीजिए आकर के, गरम गरम पराठे करारे करारे, और साथ में खट्टी मीठी चटनी और चाय भी है। तो इसी के साथ वीडियो करेंगे समाप्त। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करिए करके ज़रूर बताना, और ज़रा सा भी पसंद आ गया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना। जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे न्यू आए हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और आप लोग हमेशा खुश रहें, आपकी फूलों की बगिया यूं ही महकती रहे। नमस्कार दोस्तों।